Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे class10th English की बुक, सप्लीमेंट्री बुक जो है उसका chapter 6 the Making of a Scientist. तो ये चैप्टर थोड़ा सा मतलब अलग टाइप का है, साइंस के बारे में है कि किस तरीके से एक साइंटिस्ट बनता है, कैसे वो बचपन में क्या-क्या किया उसने जिसकी वजह से उसका रुझान साइंस की तरफ आया। तो Richard Ebright has received the Searle Scholar Award and the Schering Plough Award for Biochemistry and Molecular Biology. तो ये जो जिसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं रिचर्ड एब्राइट, इसको ये अवार्ड्स मिल चुके हैं। It was his fascination for butterflies that opened the world of science for him. Fascination for butterflies यानी कि बटरफ्लाइज में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड था, काफ़ी ज़्यादा फैसिनेटेड रहता था कि भाई ये कैसे चल, मतलब कितनी सुंदर सी होती हैं इस टाइप से ना, है ना, सबको लगता है जब हम छोटे होते हैं। तो देखते हैं इस चैप्टर में हमें क्या क्या फाइंड आउट करना है। How did a book becoming how did a book become a turning point in Richard Ebright's life. तो एक किताब मतलब कैसे काफ़ी ज़्यादा चेंज, चीज़ों को चेंज कर देने वाली चीज़ रही एक बुक रिचर्ड एब्राइट की लाइफ में, ये हम लोग को देखना है। How did his mother help him, Richard Ebright की जो मदर हैं उन्होंने उन-, अ, रिचर्ड की कैसे हेल्प करी, तो ये हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। At the age of 22 a former scout of the year. Scout of the, जैसे कि हम लोग देखते हैं ना स्कूल में स्काउट एंड गाइड होता है, तो स्काउट में मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन का आप मेंबर कह सकते हैं, तो वो former scout of the year भी रहे हैं। Excited the scientific world with the new theory on how cells work. तो इन्होंने एक नई थ्योरी दी कि किस तरीके से जो सेल होते हैं वो काम करते हैं। Richard H Bright, uh, and his college roommate explained the theory in an article in the Proceedings of the National Academy of Science. तो नेशनल अकेडमी ऑफ साइंस के टाइम, अ, की प्रोसीडिंग्स में इन्होंने बताया कि किस तरीके से सेल काम करते हैं। It was the first time this important scientific journal had ever published the college of school, uh, sorry, published the work of college students. तो ये जो नेशनल अकेडमी ऑफ साइंस है इसमें बहुत बड़े-बड़े साइंटिस्ट के ही पेपर्स पब्लिश हुआ करते थे, उनकी ही फाइंडिंग्स होती थी, बट पहली बार इसमें एक कॉलेज स्टूडेंट की पब्लिकेशन या फिर उनकी आप कह सकते हैं डिस्कवरी या फिर थ्योरी को पब्लिश किया गया। In sports that would be like making the big league at the age of 15 and hitting a home run your first time a bat. तो home run in the, uh, game of baseball is when the, मतलब आप ऐसा समझ लीजिए कि जैसे क्रिकेट में, यहाँ पे तो इन्होंने बेसबॉल वगैरह का एग्जांपल दिया क्योंकि अमेरिका की है, जैसे क्रिकेट में मान लीजिए कि कोई 15 की एज में, अ, किसी ने सेंचुरी मार दी वर्ल्ड कप में, इस तरीके की चीज़ एक बच्चे के लिए साइंस के वर्ल्ड में थी, जो मतलब इतना बड़े, अ, पेपर में, मतलब एक बड़ी मैगजीन में उनका इतना नाम हुआ, ऐसे आप समझ लीजिए। For Richard Ebright it was the first in a long string of achievement in science and other fields. तो रिचर्ड एब्राइट के लिए तो ये सिर्फ एक पहली ही अचीवमेंट थी, मतलब इसके बाद भी इन्होंने काफ़ी सारी अचीवमेंट्स की। And it all started with butterflies. और ये चीज़ें स्टार्ट कैसे हुई? ये स्टार्ट हुई बटरफ्लाइज से।
Only child, Everett grew up north of Reading Pennsylvania. तो यूएस में पेनिसिल्वेनिया एक जगह है, वहाँ पर ये इनका जो चाइल्डहुड बीता था। There wasn't much I could do there, तो वहाँ पे ये कहते हैं कि ज़्यादा कुछ था नहीं जो मैं कर सकता। He said I certainly couldn't play football और baseball with the team of one. तो अकेला तो मैं ये जो है बेसबॉल या फिर फुटबॉल खेल नहीं सकता था, but there was one thing I could do, collect things. तो मैं एक चीज़ कर सकता था, वो क्या था? वो था चीज़ों को इकट्ठा करना। सो ही डिड, तो उन्होंने यही काम किया, उन्होंने चीज़ें कलेक्ट करनी शुरू करी। And, uh, did he ever? Beginning in kindergarten, Everett collected butterflies with the same determination that has marked all his activities. तो बहुत ही ज़्यादा डिटर्मिनेशन से, डिटर्मिनेशन मतलब बहुत ही कह सकते हैं कि शिद्दत से उसने बटरफ्लाइज को इकट्ठा करने का काम शुरू किया। ही ऑल्सो कलेक्टेड रॉक, उसने पत्थर, फोसिल्स, कॉइन्स, बहुत सारी चीज़ें जो है रिचर्ड ने कलेक्ट करनी शुरू करी। He became a eager astronomer too, sometimes star gazing all night. Astronomer मतलब वो कई बार क्या करते थे, रातों रात तारों को देखा करते थे बैठ करके। For, uh, from the first he had a driving curiosity along with bright mind. तो क्यूरियोसिटी भी थी, क्यूरियोसिटी का मतलब होता है चीज़ों को जानने की इच्छा, उनका दिमाग भी काफ़ी तेज़ था। He also had a mother who encouraged his interest in learning. उनकी मदर भी ऐसी थी कि जो चीज़ों को सीखने में इंटरेस्ट भी इनकी मदर ने काफ़ी जगाया। She took him on trips, bought him telescope, microscope, camera, mounting material and other equipment and helped him in many other ways. तो ट्रिप्स पर लेकर के जाती थी, उनके लिए काफ़ी सारे इक्विपमेंट्स, कैमरा और काफ़ी सारी चीज़ें लेकर के आती थी जो कि उनके मतलब डिस्कवरीज में या फिर उनके इंटरेस्ट को और ज़्यादा जगाते थे। I was his only companion until he started school. His mother said, उसकी मदर कहती है कि मैं उसकी ओनली कंपेनियन थी, यानी कि सिर्फ अकेली मैं ही उसकी फ्रेंड थी जब तक, जब उसने स्कूल स्टार्ट किया उससे पहले। After that I would bring home friends for him. उसके बाद तो मतलब फ्रेंड्स लेकर के आती थी, कैसे, जैसे आसपास के बच्चे हैं ना। But at night we just did things together. रात के समय हम साथ में ही काम चीज़ें बहुत सारी किया करते थे। Richie was my whole life after his father died. तो ये बताती हैं जब रिची के, रिचर्ड जो हैं इनके फादर की डेथ हो गई थी, उसके बाद रिचर्ड ही इनकी मदर की पूरी दुनिया बन गए थे। When Richie was in third grade, third grade में थे, थर्ड क्लास में थे, तब इनके फादर की डेथ हो गई थी रिचर्ड के। She and her son spend almost every evening at the dinner room table. तो हर इवनिंग यानी कि हर शाम वो है डिनर रूम टेबल, यानी कि जहाँ पे वो डिनर करते थे उधर उस पर ही वो लोग हर शाम बिताया करते थे। If he didn't have things to do I found work from him, not physical work but learning things. तो वो कहती हैं अगर इसके पास कुछ करने के लिए नहीं होता था तो मैं इसके लिए कुछ ढूंढ देती थी, कोई काम नहीं बल्कि चीज़ें सीखने की चीज़ें। His mother said he liked it, he wanted to learn. इसको पसंद था, मदर बताती हैं रिचर्ड को कि काफ़ी चीज़ों को सीखना इसको पसंद था, तो मैं इसके लिए यही ढूंढ करके लाती थी और ये सीखता भी था, खेलता था, मतलब एक तरह से इनका जो प्लेइंग था वो सीखते सीखते लर्न करते हुए खेला करते थे।
And learn he did. He earned top grades in school. On everyday things he was just like every other kid, he mother said, his mother said. तो उनकी माँ कहती हैं कि मतलब बच्चों जैसे कि स्कूल में टॉपर्स होते हैं तो टॉपर्स में थे, बहुत अच्छे मार्क्स लाते थे और बाकी रोज़मर्रा में नॉर्मल बच्चे होते हैं वैसे ही थे। By the time he was in second grade, Ebright had collected all 25 species of butterflies found around his hometown. तो होम टाउन यानी कि जहाँ पे वो पेनिसिलेविया में रहते थे वहाँ पर ट्वेंटी फाइव स्पीशीज़ बटरफ्लाई की मिलती थी, वो सारी की सारी इन्होंने कलेक्ट कर ली थी। तो ये हमें स्पीशीज़ ऑफ बटरफ्लाई जो कि उन्होंने मतलब कलेक्ट करी थी, ये उनके अलग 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 नाम दे दे रखे हैं। देखो ये अलग अलग नाम है, इस टाइप की अलग अलग टाइप की बटरफ्लाइज होती हैं। That probably would have been the end of my butterfly collecting. तो वो कहते हैं कि शायद ये एंड हो जाता मेरी बटरफ्लाई कलेक्टिंग का, क्योंकि और बटरफ्लाइज तो थी ही नहीं। He said but then my mother got me a children's book called the travels of Monarch X. तो फिर उनकी मदर जो है एक बुक लेकर के आई जिसमें था, जिसका नाम था ट्रेवल्स ऑफ मोनार्क। मोनार्क एक बटरफ्लाई का ही नाम है। तो किस तरीके से monarch bird sorry monarch butterfly travel करती है उस किताब में लिखा हुआ था। That book which told how monarch butterfly migrate to Central America opened the world of science to the eager young collector. तो वो किस तरीके से जो ये मोनार्क बटरफ्लाई हैं ये सेंट्रल अमेरिका में ट्रैवल करती हैं, तो ये एक तरीके से जो एब्राइट हैं इनके लिए एक नया साइंटिफिक वर्ड इनकी आंखों के सामने जैसे खुल गया था। At the end of the book readers were invited to help study butterfly migrations. तो बुक के एंड में कहा था कि भाई अगर आप लोग बटरफ्लाई की माइग्रेशन कैसे करती हैं, देखिए माइग्रेशन का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह मूव करना। तो बटरफ्लाई कैसे मूव करती हैं, तो ये अगर आप लोग बुक में मतलब कहा गया था जो भी रीडर्स हैं कि आप लोग भी इसमें हेल्प कर सकते हैं हमें बटरफ्लाइज को ट्रैक करने में। They were asked to tag butterflies for research by doctor Frederick A Urquhart of the University of Toronto Canada. तो यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो कनाडा के ये साइंटिस्ट थे कनाडा के, उन्होंने कहा था कि भाई टैग करके बता देना कि कौन सी बटरफ्लाई कहाँ से कहाँ तक ट्रैवल करती है। Ebright's mother wrote to doctor Urquhart and soon Ebright was attaching light adhesive tags to the wings of monarchs. तो इन्होंने क्या किया, मोनार्क जो बटरफ्लाई थी उस पर ना कुछ एडहेसिव, एडहेसिव मतलब चिपचिपे, जो मोनार्क बटरफ्लाई होती थी उस पर ना कुछ टैग्स लगा देते थे ताकि इनकी माइग्रेशन को ये कहाँ से कहाँ जा रही हैं, इनकी मूवमेंट को ट्रेस किया जा सके। Anyone who found a tag butterfly was asked to send the tag to the doctor Urquhart. तो किसी को भी जो है ये अगर टैग्ड बटरफ्लाई मिले तो वो जो टैग था वो ऐसा कहा जाता था, मतलब डॉक्टर उर्घाट के पास उसको भेज दिया जाता था। The butterfly collecting season around Reading last six weeks in the late summer. तो रीडिंग, रीडिंग जिस जगह पर वो रहते थे उस जगह का नाम था रीडिंग। तो रीडिंग में लगभग छः हफ्ते तक, छः हफ्ते आप मान लीजिए लगभग वन पॉइंट फाइव मंथ, डेढ़ महीने तक बटरफ्लाई कलेक्टिंग सीजन रहता था गर्मियों में।
If you are going to chase them one by one you won't catch very many. अगर एक करके एक करके एक के पीछे आप घूमोगे तो आप बहुत सारी नहीं कलेक्ट कर पाओगे। So the next step for Ebright was to raise a flock of butterflies. तो मतलब उन्होंने क्या किया, flock of butterflies, flock of butterflies मतलब बटरफ्लाइज का झुंड उन्होंने एक तरह से पालना शुरू कर दिया। He would catch a female monarch, take her eggs and raise them in a basement through their life cycle from egg to caterpillar to pupa to a butterfly adult. तो मतलब इन्होंने पालना शुरू कर दिया। मतलब पहले अंडा, सबसे पहले क्या होता है, अंडा होता है। अंडे के बाद क्या बनता है, अंडे के बाद वो लाइफ साइकिल कैटरपिलर में जाती है। कैटरपिलर, कैटरपिलर से जो है वो प्यूपा बनता है, प्यूपा, और प्यूपा के बाद जो है वो पूरा का पूरा बटरफ्लाई बन जाता है। तो ये पूरा का पूरा लाइफ साइकिल उन्होंने एक तरह से आप समझ लीजिए कि उन्होंने पालना इनको शुरू कर दिया था ताकि बटरफ्लाइज की पूरी लाइफ साइकिल को वो देख सकें। Then he would tag, फिर उसके बाद जब वो बड़ी हो जाती तो बटरफ्लाइज को टैग कर देते, butterfly wings and let them go, और उनको उड़ने देते। For several years his basement was home to thousands of monarchs in different stages of development. तो अलग-अलग बहुत सारे मोनार्क बर्ड्स को ये पालते और जैसे ही वो बड़े हो जाते उन पर टैग लगा करके उनको भेज देते। Number and kinds of butterflies collected in six weeks. तो ये, अ, गुजामर, अ, विंग्ड और स्ट्रेज और ब्रश फुटेड, ये सारे के सारे ना बटरफ्लाइज के अलग-अलग टाइप की जो बटरफ्लाइज है उनके नाम है कि कितने कितने उन्होंने इन छः हफ्तों में कलेक्ट किए थे। Eventually I began to lose interest in tagging butterflies. अब धीरे धीरे हर इंसान बोर हो जाता है ना सेम तरीके का काम करते करते, तो ये भी इस एक टाइप का काम करते करते बोर हो गए। It is tedious, यानी कि काफ़ी थका देने वाला था। And there is not much feedback, और मतलब काफ़ी काम तो करते थे पर इनको फीडबैक नहीं मिलता था, मतलब उसका कुछ रिजल्ट या फिर कुछ ज़्यादा मिलता नहीं था। Ebright said in all the time I did it, he laughed, only two butterflies I tagged were recaptured. तो इतना सारा इन्होंने जो बटरफ्लाइज को टैग वैग किया था, सिर्फ दो बटरफ्लाइज को ही दोबारा पकड़ा जा सका। And there were not more than seventy five miles from where I live. तो सिर्फ 75 माइल्स तक ही वो ट्रैवल करी थी, ज़्यादा दूर तक वो ट्रैवल नहीं कर पाई थी। तो इनका ये जो इतना एक्सपेरिमेंट था ये ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो हम लोगों से दो क्वेश्चन इसमें स्टार्टिंग में पूछे गए थे ना, how did a book become a turning point in Richard Ebright life. तो जब उन्होंने वो बुक पढ़ी थी, कौन सी बुक थी, यहाँ पर ये देखिए इनकी मदर जो इनके लिए बुक लेकर के आई थी, उस बुक को जब इन्होंने पढ़ा, पढ़ा था, उस बुक को पढ़ने के बाद इन्होंने बटरफ्लाइज को टैग करना शुरू कर दिया था। और फिर उसके बाद काफ़ी ज़्यादा इनके लिए एक्साइटमेंट हो गई थी, बटरफ्लाइज में इनको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आ गया था और साइंटिफिक डिस्कवरीज़ के लिए इनकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा आगे खुल चुकी थी। तो, अ, यही है, जैसे कि ये बुक का नाम था the travels of monarch X, ठीक है, ये किताब का नाम था ट्रेवल्स ऑफ मोनार्क एक्स। और दूसरा क्वेश्चन क्या था, how did his mother help him. तो मदर कैसे हेल्प करती थी, मदर इनको काफ़ी सारी चीज़ें ला करके देती थी कलेक्शन, जैसे कि माइक्रोस्कोप ला करके देती थी, जैसे इनकी मदर ने इनको, अ, बुक ला करके दी है ना, और जिससे ये काफ़ी सारी चीज़ें सीख पाते थे। और जैसे telescope, microscope, camera, mounting material, other equipment, जिससे वो काफ़ी तरीके से ट्रिप्स पर भी ले जाती थी। तो इनकी साइंटिफिक डिस्कवरीज़ में और आगे जाके इनकी क्यूरियोसिटी, इच्छाएँ बढ़ाने में कि किस तरीके से चीज़ें की जा सकती हैं, उसमें इनकी मदर ने काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी थी।
तो ये जो आगे का चैप्टर है ना, यहाँ से ये वाला रीड एंड फाइंड आउट, यहाँ से लेकर के ये वाला जो है हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। होपफुली आप लोगों को चैप्टर अच्छा लग रहा होगा और thank you.